हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों को मेरे YouTube channel Smart bijli bala में स्वागत है। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो हमारे 6 मॉड्यूल सीट होती है वो स्विचों के साथ उसके कनेक्शन किस तरह होते हैं और सॉकेट के साथ किस तरह कनेक्शन होते हैं। ठीक है, तो ये दोनों प्लेट्स हमारी जो रखी हुई हैं वो 6 module plate हैं। और ये दोनों हमारे आ, देखो मैंने इसको बिल्कुल क्लीन कर दिया है, कहीं भी डस्ट नहीं दिखाई देगा आपको किसी तरह का। ठीक है जी, और इसको इसमें किस तरह कनेक्शन होंगे, इसमें क्या है, ये जो हमारी वायर्स आ रखी हैं, सबसे पहले तो ये एक हमारा ये येलो कलर का सर्किट है, इसमें देखो ये हमारी फेरुल पड़े हुए हैं और ये फोर एम एम का सर्किट है। ठीक है, एक ढाई M M, two point five M M और एक ढाई एम एम, वो फोर एम एम का सर्किट हमारे यहाँ पे आया हुआ है। तो ढाई एम एम का जो सर्किट है हम लाइट में यूज करने वाले हैं और फोर एम एम का सर्किट हम पावर में यूज करेंगे। ठीक है जी, <clears throat> अब हमको क्या करना है कि इसमें ये हमारी जो किचन्स है, पेंट्री है और सॉरी, तो इस पेंट्री की जो भी हमारे कुछ अंदर पॉइंट हैं तो वो पॉइंट अभी पैक हो रखे हैं, तो मैं वो आपको नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन कुछ दिखा दूँगा। जैसे कि ये हमारा चिमनी का पॉइंट है, ये देखो। ठीक है जी, इसकी जो हमारी तीन वायर गई हैं विद अर्थ के, न्यूट्रल, फेस और अर्थ, तीनों वायर हमारी उस वाले बॉक्स के साथ पास में गई हुई हैं, ये जो येलो कलर का सर्किट है। ठीक है जी, और एक यहाँ से गई है। ठीक है, ये माइक्रोवेव का है आपका, ये देखो ये माइक्रोवेव का है और ये हमारा फ्रिज का है पॉइंट। तो इस तरह इनकी सारी वायर सॉकेट यहाँ लगेगा, टॉप आपका यहाँ लग जाएगा, जो भी प्रोडक्ट यहाँ रखा जाएगा, फ्रिज है, माइक्रोवेव है, उनकी ऑन ऑफ स्विच यहाँ हो गए, स्विच यहाँ पे लगेंगे, सॉकेट्स वहाँ लगेंगे। ठीक है जी, तो इस तरह हमारे ये तीन आपको दिखा दिए, माइक्रोवेव, चिमनी और फ्रिज का पॉइंट आपको दिखा दिए। तो इस तरह ये तो चिमनी का पॉइंट हो गया और ये वाला पॉइंट, और ये माइक्रोवेव और फ्रिज का पॉइंट है, तीनों तीनों ये पॉइंट जो मैंने आपको दिखाए वो ये वाले हैं और दो पॉइंट ये अलग है। ठीक है जी, तो इनके जो भी कनेक्शन होंगे, किस तरह कनेक्शन होते हैं मैं आपको करके दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आपको ये स्विचों के कनेक्शन करके दिखाऊंगा। ठीक है जी, तो ये सारी वायर्स हमें इस इसमें कनेक्शन करने हैं, इन सारी वायरों को। तो मैं किस तरह कनेक्शन करता हूँ मैं आपको बताता हूँ। ठीक है जी, और मैंने ये हमारा टूटा एक टूटा पेचकस है और ये हथौड़ी है, इसकी मदद से इसको क्लीन किया है, तरीके से साफ़ किया है इसको। <clears throat> तो मैं इसको अब कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमें क्या करना है, जो हमारा फोर का सर्किट है रेड कलर वाला, ये वाला, हमें जो हमारे ये पावर वाले पॉइंट है जिसमें indicator दिए हुए हैं, ये पावर वाले पॉइंट है, सोलह एम्पियर स्विच हैं ये हमारे। ठीक है, ये सोलह एम्पियर जितने भी स्विच हैं इसको मैंने पावर के साथ कनेक्ट करना है। तो हमें क्या करना है, इसके जो बीच वाला टर्मिनल है, सॉरी जो नीचे वाला टर्मिनल है हमारा जिसमें मेन फेस लगेगा, उसकी जगह हम इसको लगाते हैं। ठीक है जी, तो हम मैं जब तक इसके कनेक्शन कर रहा हूँ, आप लोग जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और शेयर कर दो। Thank you.
तो इस तरह का जो मेन फेस है मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है, ठीक है जी। ऐसे ही सेम हमें जो हमारी ये वाली जो लाइट के पॉइंट हैं सेम इसी तरह इसको छीलना है। जितने स्विच में कनेक्ट करना उतनी वायर आपको छील लेनी, छील के। दोस्तों अब जी क्या करना है मेरे को, जो मैंने ये जो मेन फेस लगाया है इसको, अब इसको इसके साथ कनेक्ट करना है हमें पावर वाले, तो इसको इस वाले से बक, इस वाले बक्से से मुझे उधर ले जाना है इसको, ठीक है जी। जो हमारा इसमें पाइप लगा हुआ है उसके अंदर में डालते हुए इस वाले बक्से में निकाल लूँगा इसको, ठीक है जी। तो मैंने इसको निकाल लिया है और मैं इसके साथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है जी। इसको बीच में से इस तरह छीलना है आपको, स्विच के अंदर सारे लगाऊंगा तो बहुत ज़्यादा पैसा हो जाता है, इसलिए मैं इसको यहीं पे कनेक्ट कर देता हूँ। इस तरह आपको बीच से, से काटना नहीं है, छील के इसको इस तरह कर देना है टाइट, अच्छी तरह मजबूती से टाइट करके उसके बाद टेप लगा दें। मैंने इसको फेस के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब इसको हमारे येलो वाली जो वायर मैंने डाली है उसमें डायरेक्ट फेस मिल चुका है, ठीक है। और ध्यान रहे दोस्तों, अभी इसमें सप्लाई हमारी चालू नहीं है, इसलिए मैं इस तरह काम कर रहा हूँ, नहीं तो थोड़ा सेफ्टी से करता। तो मैंने इसको यहाँ से ये रेड रेड हमारा मेन फेस है जो कि एमसी बॉक्स से आया हुआ है, हमारे एमसी बॉक्स से आया, उसके साथ मैंने इसको येलो वायर को कनेक्ट कर दिया है, ठीक है जी। अब मैं इसके कनेक्शन करता हूँ। अब दोस्तों हमें क्या करना है, जो हमारे indicator दिए हुए हैं, हर एक स्विच में indicator नहीं है, प्रत्येक स्विच में indicator नहीं आता है, कंपनियां, बहुत सी कंपनियां indicator दे देती हैं। तो ये हमारा नॉर्थ सॉरी Legrand का स्विच है, तो इसमें ये एक वायर आपको क्या करनी है, जो कि अपना अपना जो फ्रिज का पॉइंट आया है, माइक्रोवेव का वायर जो भी आई है, ये उसके साथ कनेक्ट कर देनी है। जब भी आप ऑन करो, उसके साथ ऑन करोगे, उसको ऑन करोगे तब ये indicator हमारा जल जाएगा, उसे हमें पता लगेगा कि हमारा प्रोडक्ट चालू हो चुका है, ठीक है जी।
तो हमने क्या किया है, जो हमारी indicator की वायरें हैं उनकी एक एक वायर लेके उनके साथ कनेक्ट कर दिया है। हमारी जो स्विच का आउटपुट वाली टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर दिया है और जो एक एक वायर हमारी रह गई है इसको हमें न्यूट्रल देना है। तो हम इनको छीलते हैं और छीलने के बाद तीनों को एक साथ करते हैं। आपकी तीन भी हो सकती हैं, दो भी हो सकती हैं और ज़्यादा भी हो सकती हैं। मैंने तीनों एक साथ करके इसमें एक वायर जोड़ दी है और उसमें टेप लगा दे रहा हूँ मैं। इससे क्या है, मेरे कनेक्शन अच्छी तरह हो जाएंगे। थोड़ी सी वायर बड़ी कर दी है मैंने और इसको लंबी करके छीलता हूँ। और हमारी जितनी भी न्यूट्रल है, क्योंकि इस प्लेट में मेरे को न्यूट्रल और ग्राउंड अर्थिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें सॉकेट नहीं है तो ग्राउंड अर्थिंग की ज़रूरत नहीं है। मैं इसे डायरेक्ट जोड़ देता हूँ। ये हमारी मेन न्यूट्रल है, ये हमारा जो ऊपर से पॉइंट आए हैं हमारे उनकी न्यूट्रलें हैं, ठीक है जी। न्यूट्रल जो indicator को न्यूट्रल मैंने दी है वो हमारे लाइट वाले सर्किट से दे दी है। कोई ज़रूरी नहीं है आपको पावर भी देना है कि वो उसे सिर्फ जलाना है। और मैं इसको टेपिंग कर देता हूँ। और जो हमारी बकाया न्यूट्रल हैं, जो हमारी मेन न्यूट्रल, हमारी जो फ्रिज के पॉइंट से, माइक्रोवेव के पॉइंट से जो न्यूट्रल आई हैं, उनको हम सीधा ले जाके और उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, जो कि हमारी मेन न्यूट्रल आई है फोर्क सर्किट के साथ। जो हमारी लाइट की न्यूट्रल है वो हमने indicator में दे दी है और जो हमारी जो मेन न्यूट इसके साथ में पावर की न्यूट्रल है उसके साथ कनेक्ट कर दी है मेरी जो फ्रिज और माइक्रोवेव और हब की जितनी न्यूट्रल आई थी। और ग्राउंड अर्थिंग को ये जितनी भी ग्राउंड अर्थिंग आई है उनको मैं इसके साथ कनेक्ट कर देता हूँ, जो कि हमारी ढाई के सर्किट के साथ आई हैं। मैं उस बक्से में ले जाने की ज़रूरत नहीं है कि अर्थ ग्राउंड अर्थिंग सेम है, चाहे इधर कनेक्ट कर दो चाहे आप उधर कर दो। ग्राउंड अर्थिंग देनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा फ्रिज है, कोई भी प्रोडक्ट हमें करंट नहीं दे सकता जब ग्राउंड अर्थिंग लगी होगी तो उसकी बॉडी कभी भी करंट नहीं देगी आपकी यदि ग्राउंड अर्थिंग सही है तो।
कभी भी आपको शॉक लगने के चांस जीरो रह जाते हैं। दोस्तों मैंने सारे टोटल कनेक्शन कर दिया है। अब मैं आपको क्लियर करके समझाता हूँ कि किस तरह मैंने कनेक्शन करे हैं, ठीक है जी। तो ये हमारा मेन सर्किट है जिसमें फेरोल पड़े हुए हैं। वो मेन सर्किट मैंने जो लाइट के स्विच हैं उनके नीचे वाले टर्मिनल में लगा दिया है, ठीक है जी। और ये हमारा जो ब्लू कलर की वायर है ये हमारी एग्जॉस्ट फैन की वायर है और ये हमारी आरओ की वायर है, ठीक है। और ये तीसरे नंबर की जो वायर है वो हमारी चिमनी की वायर है, ठीक है जी। और इसमें एक माइक्रोवेव है, एक फ्रिज है और एक हब का है। ये तीनों हमारे पावर के स्विच में लगे हुए हैं। और जो indicator की वायर हैं, मैंने क्या किया है, जो ये हमारी आउटपुट वाली जितनी वायर लगी हैं फ्रिज, माइक्रोवेव और हब की, उनके साथ कनेक्ट कर दिया है। और जो एक वायर बची है हमारी indicator की, उसको हमने न्यूट्रल के साथ कनेक्ट कर दिया है। ये न्यूट्रल के साथ कनेक्ट कर दिया, देख लो, ठीक है जी। अर्थ को मैंने एक साथ एक साथ जोड़ के रख दिया क्योंकि इसमें मेरे को अर्थ की ज़रूरत नहीं थी, ठीक है जी। तो I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हमारी इस Switch board के कनेक्शन 6 मॉड्यूल में जो छः स्विच हैं उनके कनेक्शन किस तरह होते हैं, क्योंकि इसमें छः स्विच हमारे पावर के लगे हुए थे विद indicator के और छः स्विच लगे थे हमारे लाइट के। तो इसके कनेक्शन किस तरह होते हैं, आप नॉर्मल स्विच होंगे उनके भी कनेक्शन इस तरह ही होंगे, ठीक है जी। क्योंकि ये हमारे किचन की पेंट्री की सीट थी, इसलिए इसमें इस तरह के प्रोडक्ट थे। आपके लाइटें भी हो सकती हैं, फ़ैन भी हो सकता है, ठीक जी। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।